देख बिनाब्रिक दाउम्लोड तक एप अमेरिकी एरिस्ट्राइक में इरानी कमांडर कासिम सुलेमानी की मौत के बाद खाड़ी के देशों में जबर्दस्त उधल पुथल है अमेरिका और इरान के बीच युद्ध जैसे हालाद बन गए है सवाल है कि अगर युद्ध हुआ तो क्या होगा जैनकारों की माने तो ये एक ऐसी इस्तिती होगी जो पूरी दुनिया पर भारी पढ़ सकती है ऐसा सोचना कि युद्ध होने पर नुकसान सिर्फ एरान को ही होगा गलस साबित होगा जैनकारों का कहना है कि इस युद्ध से अमेरिका और उसके मित्र देशों को भी भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है आपको बता दे कि इराग से लेकर ओमान तक यानि पूरे खाड़ी देशों में हजारों अमेरिकी सैनिकों का जमावड़ा है ऐसे में अगर अमेरिका ने इरान पर सीधा हमला किया तो हजारों अमेरिकी सैनिकों को बड़े खत्रे का सामना करना पड़ सकता है इसकी वज़ा है कि इरान के पास ऐसी मिसाइलें और दूसरे हथियार हैं जो बड़ी तबाही ला सकते हैं अगर इरान ने इन अख्तियारों का इस्तिमाल किया तो अमेरिकी सेनिकों को भारी नुक्सान हो सकता है। इसके अलावा कई खाड़ी देशों में अमेरिका की जंगी जहास और उनके सेन ये अड़े मौजूद हैं। ऐसे में ये इरानी मिसाइल का निशाना बन सकते हैं। अगर ऐसा हुआ तो युद्ध का असर बड़े पैमाने पर होगा। यही वज़ा है कि सौधी अरब और कुवेट जैसे देश सहमें और डरे हुए हैं। युद्ध का असर खाड़ी देशों की अर्थवेवस्था पर भी पड़ेगा। इसलिए अमेरिका चाहे युद्ध की कितनी ही धमकी दे। लेकिन इरान के साथ सीधे जंग लड़ना एक बड़ी समस्या को नियोता देने जैसा है। विशिश अग्यों का मानना है कि अगर इरानी जवाबी कारवाई करता है और इसके जवाब में अमेरिका कारवाई करता है तो इसका असर पूरी दुनिया की अर्थवेवस्था पर होगा।